राधे राधे एवरीवन, होली आने ही वाली है और सभी अपने अपने तरीके से होली की तैयारियों में जुटे हुए होंगे। तो आशा करती हूँ आप भी होली की तैयारी ज़ोर शोर से कर रहे होंगे। तो सबसे पहले आप सभी को आने वाली होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो फ्रेंड्स, होली पर बड़कुल्ले ज़रूर बनाए जाते हैं, जिन्हें हम बड़कुल्ले कहते हैं, बरूले भी कहते हैं, बुरकुले कहते हैं, बिड़कले भी कहीं कहीं पर कहा जाता है। ढाल बिड़कले ज़रूर बनाए जाते हैं, इसके बिना होली की पूजा अधूरी मानी जाती है। तो यहाँ पर हम काफ़ी सारा गोबर ले आए हैं। गोबर आपको आपके आसपास कोई गौशाला है वहाँ से ला सकते हैं। अगर आपके घर में पशुपालन होता है तो मिल ही जाएगा। गाँव में तो बहुत ईजीली गोबर अवेलेबल होता है, अधिकतर सभी पशुपालन करते हैं। आपके आस पड़ोस में अगर कोई पशुपालन करता है तो आप वहाँ से भी ला सकते हैं। अगर गाय का गोबर मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा और उत्तम माना जाता है, क्योंकि गाय के गोबर को जलाने से बहुत ही ज़्यादा शुद्धिकरण होता है हमारे वातावरण का। तो गाय का गोबर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप किसी भी पशु का, भैंस आदि का भी गोबर ला सकते हैं। तो यहाँ पर हम काफ़ी सारा गोबर ला करके बिड़कले बना रहे हैं। तो यहाँ जो बिड़कले होते हैं वो कई तरह से बनाए जाते हैं। बड़कुले इस तरीके से गोल गोल भी बना सकते हैं, लंबे भी बना सकते हैं और एक बिल्कुल मोती की तरह गोल होते हैं, बॉल के जैसे भी गोल गोल आप बना सकते हैं। बीच में छेद ज़रूर करना होता है हमें, क्योंकि इन्हें माला में पोया जाता है, माला बनाई जाती है। माला जो है वो परिवार के सदस्यों के एक एक माला एक परिवार के सदस्य के नाम की हमें ज़रूर बनानी चाहिए। ज़्यादा नहीं तो कम से कम देखिए दो माला, पांच माला तो ज़रूर बनानी चाहिए। घर में जितने बच्चे हैं उनके नाम की भी आप माला बना सकते हैं। इस तरीके से देखिए तीन तरह के हम सिंपल बिड़कले बनाते हैं, साथ में ढाल भी बनाई जाती है, चौड़ी चौड़ी ढाल भी बनाई जाती है। इसके अलावा कुछ विशेष बड़कुल्ले भी बनाए जाते हैं जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो ये फागुन मास में जो अमावस के बाद में आप कभी भी शुरू कर सकते हैं बनाना, यानी कि चांदन में शुक्ल पक्ष में आप कभी भी बनाना शुरू कर सकते हैं। और आमल की एकादशी यानी कि फागुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तक ही ये बनाए जाते हैं। फुलेरा दोज से शुरू भी करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो यहाँ पर देखिए विशेष जो बड़कुल्ले बनाए जाते हैं, कॉमनली जो हम बनाते हैं वो तो बहुत सारे बनाए जाते हैं, क्योंकि माला में बनाए जाते हैं, पोए जाते हैं, वो काफ़ी सारे आप बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए होला होली बनाए जाते हैं। तो ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो विशेष बड़कुल्ले होते हैं ये मैं वो दिखा रही हूँ। ये सभी घरों में नहीं बनते हैं, कहीं कहीं पर ही ये विशेष बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर एक गुड्डा जैसा हमने बना दिया है, उसकी आँख और नाक और मुंह बना दिया है, बीच में छेद ज़रूर कर दें। होला होली हमने बना दिए हैं। और यहाँ उसके बाद में हम बना रहे हैं ढाल और तलवार। इस तरीके से कोई भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं। तलवार जैसी हम बना देंगे, उसमें भी हम छेद कर देते हैं। तो ये कुछ विशेष बड़कुल्ले हैं, तो आप इन्हें भी बना सकते हैं। कुछ खेल खिलौने जैसे बनाए जाते हैं होली पर, इस तरीके से। यहाँ पर हम चांद सूरज भी बनाते हैं। होला होली के यूज़ में आने वाली जितनी भी चीज़ें होती हैं वो भी आप बना सकते हैं, जैसे कि पाटा, चौकी, उनके पहनने के वस्त्र, ईंढी बना सकते हैं, कंघा, पीढ़ा बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने चांद सूरज बना दिए हैं। उसके बाद में देखिए हम पटड़ा बना देंगे, चौकी बनाएंगे पहले तो, और फिर हम पाटा बनाएंगे। तो इस तरीके से भी आप बना सकते हैं।
तो यहाँ पर हमने देखिए चौकोर करके और चार पाए लगा करके चौकी बना दी है और ये पाटा बना दिया है, पटड़ा जिसे हम बोलते हैं। उसके बाद में हमने ये चरखा बनाया है इस तरीके से। बस वो थोड़ा थोड़ा लगना चाहिए, गोबर है तो बहुत अच्छी शेप तो नहीं आ पाती है। तो कुकड़ी हमने साथ में बना दी, उसके बाद में हम कंघा बना रहे हैं। ये होला होली के प्रयोग की कोई भी वस्तु आप बना सकते हैं, ईड़ी बना सकते हैं, चुनरी बना सकते हैं, घाघरा बना सकते हैं। इस प्रकार से देखिए हम जूतियाँ बना रहे हैं। तो एक जोड़ा, दो जोड़े हम बना रहे हैं, एक जोड़ा हम होला के लिए, होली के लिए। उसके बाद में हाथ को ऐसे करेंगे तो पान पान हमें ज़रूर बनाना है पूजा में, पान और सुपारी हमें ज़रूर बनानी है। तो ऐसे हमने देखिए पान की शेप दे दी है, उसके बाद में हमने गोल गोल करके ये सुपारी बना दी है। पान सुपारी हम इस तरीके से बना देंगे, ये बात ध्यान रखिए। इसके बाद में देखिए हम नारियल ज़रूर बनाते हैं। तो हमने दो पुराने दिए ले लिए, उनके बीच में कंकड़ भर सकते हैं आप, चाहें तो चने भर सकते हैं, घुंघरू भर सकते हैं, कोई भी ऐसी चीज़ जिससे वो बजे वो आप रख सकते हैं बीच में। गोबर उसके ऊपर चढ़ा करके नारियल की हम शेप दे देते हैं। तो नारियल हमने बना लिया है, ये भी ज़रूर बनाया जाता है। उसके बाद में हमने ये रोटी बनाई है, पूरी रोटी, आधी रोटी। तो अलग अलग स्थानों पर नहीं और भी तरह तरह के बनाए जाते हैं अपनी अपनी मान्यताओं के अनुसार। उसके बाद में हमने ये चक्र भी बना दिया है, आप शंख भी बना सकते हैं। और इसके बाद में यहाँ पर देखिए हम बना रहे हैं चूल्हा चक्की। चूल्हे का बहुत महत्व रहता है हमारे किसी भी पूजा में, चूल्हा बना देंगे। और उसके बाद में हमने चक्की बना दी है गोल गोल, उसके ऊपर हत्ता लगा दिया है। सिल बट्टा भी ज़रूर बनाया जाता है, तो सिल जैसी हम ऐसे शेप दे देंगे इस प्रकार से। उसके बाद में हम ऐसे बट्टा भी बना देंगे, उसमें भी हम छेद कर देंगे। तो यहाँ पर मैं विशेष आपको बड़कुल्ले बनाना बता रही हूँ। उसके बाद में सुराही बना सकते हैं आप, आप चाहें तो यहाँ पर बावड़ी भी बना सकते हैं। सुराही बनाने के बाद में आप हमने जीप बना दी है। इसके बाद में हम होला के लिए खेल खिलौने बनाएंगे, बॉल बना दी है, बैट बना देंगे, आप झुंझुना भी बना सकते हैं। तो जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप खेल खिलौने बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने बना दिया है देखिए लड्डू, पेड़ा बना सकते हैं, बर्फ़ी बना सकते हैं, खाने पीने की भी चीज़ें आप खेल खिलौने के रूप में बना सकते हैं। उसके बाद में हमने बना दी है ये ईड़ी और उसके बाद में बनाई है हमने होली के लिए ये चुनरी बना दी है। तो इस तरीके से विशेष बड़कुल्ले बनाए जाते हैं, ये एक एक या दो दो ही बनाए जाते हैं, तो ये विशेष बड़कुल्ले होते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैंने आपको दिखाई है कुछ विशेष खेल खिलौने होते हैं जो होली पर बनाए जाते हैं। सभी घरों में नहीं बनते हैं, कुछ विशेष क्षेत्रों में ये अलग अलग प्रकार के खेल खिलौने बनाए जाते हैं। जो सिंपल बड़कुल्ले होते हैं और ढाल होती हैं वो ज़रूर हर घर में बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे हैप्पी होली अवश्य लिखें फ्रेंड्स।